Hi welcome to my channel आज मैं बनाने वाली हूँ very tasty easy and simple recipe matar paneer for you guys वो भी होममेड पनीर के साथ। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
मटर पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है वन कप पनीर, हाफ़ कप मटर, salt, two tablespoon red chilli powder, हल्दी पाउडर, धनिया और जीरा पाउडर, गरम मसाला, वन टीस्पून जीरा, हरा धनिया, oil, one cup onion, one cup tomato, two piece red chilli, four garlic और वन इंच अदरक। तो स्टार्ट करते हैं मटर पनीर बनाना। उसके लिए मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैं थोड़ा ऑयल डालूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी वन कप कटी हुई प्याज और इसको सौटे कर लूँगी। अब इसमें मैं डालूँगी अदरक, ग्रीन चिल्ली और गार्लिक और इसको मिक्स कर दूँगी और इसको चार पाँच मिनट के लिए पकाएँगे। अब इसमें वन कप टमाटर ऐड करूँगी और थोड़ा सॉल्ट ऐड करूँगी और इसको मिक्स कर दूँगी। अब इसको कवर करके मैं पाँच मिनट के लिए पकने दूँगी जब तक टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर सॉफ्ट हो गए, ठंडा होने के बाद इसकी पेस्ट बना लेंगे। पेस्ट हमारी रेडी है। अब मैं एक पैन में ऑयल ऐड करूँगी। ऑयल गर्म होने के बाद मैं इसमें जीरा ऐड करूँगी। जीरा क्रैकल होना चालू हो गया है और इस टाइम पे मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूँगी और इसमें रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी और इसको पाँच से छः सेकंड के लिए भून लूँगी और तुरंत इसमें मैं पेस्ट ऐड कर लूँगी और गैस की फ्लेम ऑन कर दूँगी। ऐसा करने से हमारा रेड चिली पाउडर जलेगा नहीं और कलर बहुत अच्छा आएगा और इसको मैं बराबर मिक्स कर लूँगी। बराबर मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके पकने दूँगी। हमको इसको इसी तरह पकाना है जब तक कि ऑयल सरफेस पे ना आ जाए और इसके लिए तकरीबन 10 से 12 मिनट लगते हैं और ये प्रोसेस हमें मीडियम फ्लेम पे करना है। आप देख सकते हैं कि मसाले की क्वांटिटी पहले से काफ़ी कम हो गई है। हमें इसी तरह इसको पकाना है।
देख सकते हैं कि ऑयल सरफेस पे आ गया है। इसका मतलब कि हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी पक गई है। देखिए कितना ब्यूटीफुल कलर आया है। और देखो हमारा मसाला भी आधा हो गया है। अब इस टाइम पे मैं हल्दी पाउडर और धनिया और जीरा पाउडर ऐड करूँगी। मिक्स करने के बाद अब इस टाइम पे मैं मटर ऐड करूँगी। मैंने हाफ कप मटर ऐड किया है और इसको मिक्स कर दूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके एक से दो मिनट के लिए पकने दूँगी। अब मैं इसमें पनीर ऐड करूँगी। ये पनीर मैंने घर पे बनाया। आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे क्यूब बने हैं और इसमें एयर बैग भी नहीं है, जैसे कि बाज़ार से लाए हो, मगर ये बाज़ार से बहुत अच्छा बनता है और फ्रेश भी। और इस टाइम पे मैं एक कप पानी ऐड करूँगी और इसको मिक्स कर दूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके पकने दूँगी। पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि इसमें से ऑयल निकलना चालू हो गया है और इसको मिक्स कर दूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसको कवर करके पकने दूँगी। आप देख सकते हो कि ऑयल ऊपर आ गया। इस टाइम पे मैं गरम मसाला ऐड करूँगी, हरा धनिया, और इसको मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद मैं करूँगी गैस की फ्लेम तेज़ और इसको एक मिनट के लिए पकने दूँगी ताकि इसके ऊपर ऑयल आ जाए। आप देख रहे हैं इसके ऊपर ऑयल आ गया और ये कितना बढ़िया दिख रहा है। इजी और टेस्टी मटर paneer must try at home.